ख़जाराट पारसनात भगवानी की जय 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 स्रवन संस्कृति के उन्नायक प्राता है स्तमानिया चैर भगवन्त विद्या सागर्दी महामुनी राजे की जय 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 बोलिये गुणायतन प्रणेता संका समाधान बाभावना योग प्रवर्तक प्रखरवक्ता पूज मुनिवर्सरी प्रमान सागर्जी महाराजी की जय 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 मुनिवर्सरी अरहे सागर्जी महाराजी की जय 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 प्रिये बंदुओं, तीर्थ राज सम्मेश सिखर की तलहटी गुणायतन परिसर में आयोजित, नित्प्रती देश के सरवादिक लोग प्रिये कारिक्रम संग का समाधान में, यहां उपस्तित, इभम देश विदेश से जो लोग जुड़े हुए हैं, पारशेनल इभम प्रा नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू. बंदुओं, हमें बड़ी प्रसंदता है कि लोग ऐसी वैश्विक महामारी में भी, जहां लोग धर्म से दूर हो जाते हैं, वहीं अनेक लोग ऐसे हैं, जिन्होंने धर्म को अपने जीवन में साधा है, लगातार धर्म से जुड़ते जा रहे हैं बंदुगों उसी कड़ी में बंदुगों जो आज गुणायतन से जुड़े हुए हैं निरवाण निधी के रूप में ऐसे पार्त साय संदीप साय गुणगाओं हर्याना से हम उनका बहुत-बहुत अभिनंदन करती हैं साथी बंदुगों एक सूत्रधार से स्थ कि रूप में जो आज आय हुए हैं ऐसे रूप चैन जी जैन, डक्टर ससांग जैन सो, इसनेहल जैन, अनान्या जैन, एवं समरपन जैन, पनवेल, रायगड से बहुत-बहुत-बहुत-बहुत इनको हं धन्नवाद देते हैं हमारा गुणायतन परिवारन को बहुत-बहुत अभी नंदन करता है, बंदुओं लगातार लोगों की स्विकारिताय मिल रही है, देश का सरवाधिक सबसे अच्छा एक आयतन यहां पर जो बन रहा है बंदुओं, वो आयतन है, गुणायतन, मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा, अगर अभी तक आप गुणायतन से न महारा स्री के चरणों में बंदन करती है, डाक्टर संजीव जी, रंजना जी, प्रचंडिया, गुणायतन ट्रस्टी, अलीगर से आपके चरणों में बंदन करती है, निवेदन करने की महारा स्री, प्रकरती हमें प्राकरतिक जीवन जीने की प्रेड़ना देती है, लेकिन ह वोका रुजान क्रितिमता की और होता है इसकी वजह की वलिये है कि हमारे अंदर विकृत्टी भरिवी है जब तक हम अपने अंदर की विकृत्टी को दूर नहीं करेंगे तब तक हम प्रकृत्टी के साथ अपना सीधा सामन जस्त नहीं बिठा पाएंगे विक्रति के निवारेन के बाद ही हम प्रकृति का सच्चा लाव ले सकते हैं आज की इस बरतीवी उभोगतावादी सोच जिसने हमें पूरी तरह से प्रकृति से बिमुख कर दिया है वो हमारी कृतिमता को बढ़ाने में बड़ा कारण बना है अगर वेक्ति के जीवन में साधा जीवन उच्छे विशार का सिध्धान ता जाए उसकी सोच अध्यात्मिक बन जाए तो वह अपने आपको प्राकृतिक रूप से ढाल सकता है ये बात सही है कि जो प्रकृति के साथ सामंजस से बना करके जीता है वो उसके जीवन सुखी होता है और जो प्रकृतिक के साथ खिलवाल करता है उसका प्रणाम पूरा विश्व आज भोग रहा है मनुष ने प्रकृतिक के साथ जो छेड़ चाल की है बैश्विक, महामारी और अन्ने समस्चाय उत्पन हुई है इसी तरह जब विक्तिगत लूप से भी हम देखते हैं तो जैसे जैसे मनुष अपनी प्रकृति से दूर भागता है उसके जीवन में एक बकार की विक्रतियां जनमें लेने लगती है और ये विक्रतियां उसके जीवन के लिए महान दुखदाई होती है इसलिए हम विक्रति से बचे हम प्रकृति से संस्कृति की ओर चले मैं चार सब्द आप सबसे कहूंगा प्रकृति, विक्रति, संस्कृति और दुख्रति प्रकृति क्या है, विक्रति क्या है, संस्कृति क्या है और दुख्रति क्या है इसे समझना है प्रकृति क्या है गाहे से दूद दूना प्रकृति है दूद को फाल देना विक्रति है दूद को ढोल देना दुस्कृति है और दूद से घी बना लेना नौनीत निकाल लेना हमारी संस्कृति है प्रकृति संस्कृति की और बहने की प्रेड़ना देती है लेकिन ये विकृति और दुस्कृति की चीजे ठीक नहीं है हम जब चीजों को जादा सजाने समारने में लगते हैं और उसका मूल सलूप खंडित कर देते हैं तो इस तरह की समश्या उत्पन होती है इसलिए हम प्रकृति के साथ सामंद से बना करके जियें विकृति से बचें महरा स्री अनियुका जी गोटे गाहों से चलना वबंदन करती हैं महरा स्री लोग बोलते हैं कि पिता और ससुर में कोई भेद नहीं करना चाहिए तो फिर लोगों ने भेद करने वाला नियम ही क्यों बनाया है ससुर के लिए परदा क्यों करवाती हैं जबकि एक पिता के लिए तो कोई परदा नहीं किया जाता है महरा स्री मैं ससुर को पिता के समान मानती हूँ उनका उतना ही समान भी करती हूँ परन्तु उनके सामने पर्दा क्यों किया जाता है जबकि पिता के सामने पर्दा नहीं होता है करपया समाधान करें देखे आज से कुछ वर्स पहले तक मैं कहा करता था कि सासु को मा मानो और ससुर को पिता मानो लेकिन एक दिन अचानक मेरा चिंतन गया और तब से मैंने कहना बंद कर दिया और मैं कहता हूँ सासू को सासू मानो सासू को सासू मानो मा को मा मानो और पिता को पिता मानो क्योंकि मा का इस्थान सासू नहीं ले सकती और पिता का इस्थान सासू नहीं ले सकते सासू का इस्थान मा नहीं ले सकती चाहिए रिस्ते में लेकिन हमारे हृदय में जो सम्मान मा और पिता के प्रती होता है साह ससुर भी उसी सम्मान के हगदार है उनको भी उतराही सम्मान देना चाहिए उनके सम्मान में कहीं कमी नहीं होना चाहिए जहां तक मर्यादा की बात है पर्दे की बात है ये अलग अलग विवस्था है पिता के साथ एक पुत्री का जो संबन्द होता है और ससुर के साथ जो होता है उसमें एक अंतर है ही क्योंकि रिस्ते अलग है तो मरियादा भी अलग अलग होगी भूमका के अनुरूप सारे कायर होने चाहिए लेकिन मैं एक बात कहता हूँ असली मरियादा तो हमारे आँखों के लिहाज का है अगर हमारे अंदर पर्दा हो तो आँखों में पर्दा होना चाहिए लग जा ही सबसे बड़ा सबसे बड़ी मरियादा है जो हम बचा कर चलेंगे तब ही अपने रिस्तों की मौलिकता को हम सभाल पाएंगे अनिता सब कुछ खो जाएगे महरस्री नमोस्तो मेरी संका यह है कि क्या सूरियास्त का समय बदलने पर ब्रह्म मुर्थ का समय भी बदल जाता है यदि हाँ तो क्रपया उधारन दे करके समझाईए मेरी संका का समाधान कीजिए अबन मैं अपने पूरे परिवार की ओर से आपको नमोस्तो करते हुए आशिर बात चाह रहे हूँ पूरी परिवार के लिए बात सही है सामान तया सुरियास्त के ब्रह्म महुर्थ प्रातर काल मानते हैं लेकिन इसको सुरियास्त और सुरियोदे से जोड़ना चाहिए सुरियोदे के समय में जो रातरी का अंतिम प्रहर होता है वो प्रहर में अंतिम प्रहर को मनोहर प्रहर करते हैं और मनुहर प्रहर का जो उत्राज है वो ब्रह्म मुहुर्थ के अंचर गताता है इसको सुर्याज के साथ संबंद जोड़ करके चलना चाहिए प्रकास जो पाटने अजमेर से आपके चरोणों में बंदन करती हुए नमुस्तर विद्ध करती हुए कह रहे हैं जलो वही जहां आवशक्ता हो उजालों में चिरागों के माइने नहीं होते भरासरी क्या हम प्रेम बातसल या सम्मान उनहीं लोगों का करें जो हमारे मन को समझती हों हमारे विचारों को समझती हों करपया समाधान करें जलो वहीं जहां आवशकता हो उजालों में चिरागों की कोई माइने नहीं होती बात बिल्कुल सही है आपने जो नीचे की लाइन बोली एक बार फिर से दो रही है जलो वहीं जहां आवशकता हो उजालों में चिरागों की माइने नहीं होती महरा सिक्रा हम प्रेम बातसल या सम्मान उन्ही लोगों को करें जो हमारे मन को समझती हों हमारे विचारों को सामज्यस रखती हों क्रपया समधान करें देखे आपके प्रश्ण का दो पहलुहर दोनों अलग-अलग है आपने जो पहले की दो पंक्तियां बोली जलो वहीं जहां आवशकता हो हुजालों में चिरागों की माइने नहीं होते इसके अंदर प्रतिधनित अर्थ को हमें समझे जलों है बहुत सही बात कही है आज जलना सब्द अपने आप में बहुत गहरे अर्थ को प्रकट कर रहा है हम जलन सब्द को ज्वेलिशी से जूड़ कर देखते हैं और कह रहे हैं कि तुम जलो मत क्योंकि उजाले में चिरागों के माइने महीं होते हैं तुम किसी से जल रहो किस से जलते हैं लो जलते किस से हैं हमेशा अपने से बड़े से जलन होती तो तुम एक उजाले के साथ और चिराग जला रहे हो तो उसका अर्थ क्या होगा गुर्देव का एक बहुत अच्छा हाइकू है इर्शा क्यों करूं इर्शा तो बलो से हो बलो से हो छोटा क्यों बनूं इर्शा क्यों करूं इर्शा तो बड़ो से हो छोटा क्यों बनो बस मनुश इतनी बात समझ ले तो उसके हंदर में कभी इर्शा और विद्रेश की भावना होगी ही नहीं अगर हम किसी के प्रतिश जलन कर रहे हैं हम जल रहे हैं तो तै मानना हम अपने आपको छोटा बना रहे हैं क्योंकि हमने किसी को अपने से बड़ा देखा है और वो हम सहनी पा रहे हैं अपने से बहते को न सह पाना ही तो इर्शा है तो जलो क्यों जलो वहीं जहां आवशकता क्योंकि उजाले में चिरागों के कोई माइने नहीं होते ये अर्थ बहुत गंभीर है इसका अर्थी है ये कि जलने का कोई अर्थ नहीं जलने की कोई आवशकता नहीं तुम से अगर कोई बड़ा दिखता है तो तुम उससे देखकर जलने की जगा प्रेर ना पाओ हो सकता आज तुम उससे प्रेरित होगे तो कल तुम उससे भी आगे निकल जाओ लेकिन जलोगे तो तुम पिछल कर के ही रह जाओगे इसलिए जलो मत प्रेर ना पाकर अपने आप को आगे बढ़ाने का उद्यम करो दूसरी बात जिन से मनस्थिती मिलती है उनी से प्रेम क्या सब्द बोला पुरा जिन से हम प्रेम बात सल्या सम्मान उनी लोगों का करें जो हमारे मन को समझते हों या जो हमारे विचारों में सामंजस रखें मैं तो कहता हूँ सामने वाले के मन को समझने की छमता अपने भीतर विक्षित कर लो प्रेम बासल अपने आप हो जाएगा प्रेम वेक्ति को देखकर नहीं किया जाता है प्रेम तो सब के प्रति होना चाहिए मेरा मन साफ है तो सब के प्रति प्रेम बरसेगा बरसे बिना रहेगा नहीं लेकिन लोग हैं जो अपने मन में निक पकार की छुदताएं विक्षित कर लेते हैं तो किसे से प्रेम करते हैं किसे से देश करते हैं हकीकत में प्रेम कम से करते हैं देश जादा से करते हैं हर वेक्ति देखे उनका प्रेम पूर्ण संबन्ध कितनों से है और देश संबन्ध कितनों से है पाएंगे देश संबन्ध वाले लोग जादा है प्रेम पून संबन्ध वाले लोग कम एक बेक्तिन एक देवी को सिद्ध किया देवी प्रकट हुई और उन्होंने कहा कि ठीक तुम मांग लो तुम जो मांगो तुम्हारे समान हम दस लोगों को वो देंगे हम दस को देंगे तुम किसी भी दस आदमी के लिए मांगो अब वो दस आदमी किसका नाम चुने जिसके वो प्रहिम करता है उसने दस नाम दिये इन दस को छोल कर जिसको देना दे दो इन दस को छोल कर तुमें जिसको देना दे दो यह हमारी मनुवृत्ती है हमें ऐसी मनुवृत्ती से बचना चाहिए सुनील कुमार जेन गांधी जबलपुर से नमोस्त निवेदित करती हुए कह रहे है कि महारा स्री गुर्वर लोग दूसरों का की तारीफ या कामयाबी पर पैर रख करके दूसरों की तरक्की या कामयाबी पर पैर रख करके अपनी सीड़ी बना करके आंगे निकल जाते है पर अपनी ही परचाईं को नहीं पकड़ पाते जैसे ही इनसान आंगे बढ़ता है परचाई और आंगे बढ़ जाती है हमारा स्री हम ऐसा क्या करें कि लोग अपनी ही सीड़ी बना करके आंगे बढ़े किसी की बनाई सीड़ी पे आंगे न बढ़े संका का समाधा है हम ऐसा क्या करें कि हम अपनी ही बनाई शीड़ी पर चड़कर आगे बढ़े, दूसरों की बनी बनाए शीड़ी पर न चड़े मैं आपके इस वाके से थोला सा असामती प्रकट करता हूँ आगे बढ़ने वाले कभी परचाई को देखते नहीं और परचाईयों को देखने वाले लोग कभी आगे नहीं बढ़ते हैं हम खुद की परचाई को देखकर आगे नहीं बढ़ सकते हैं लेकिन किसी की परचाई से प्रेरित होकर खुद को आगे जिरूर बढ़ा सकते हैं और तुम आगे बढ़ोगे तुम्हारी परचाई लोगों को आगे बढ़ने की प्रेड़ ना देगी इसलिए आगे बढ़ो पर किसी के उपर पाउं रखकर किसी की तरक्य को और तालीब को उपर पाउं रखकर मत बढ़ो खुद उसका अनुकरन करके करो या अपने पाउं में बल जगा करके करो हम औरों से प्रतिश परधा न करें प्रेड़ ना लें और कदाचित प्रतिश परधा भी हो तो सफते प्रतिश परधा किसी को पीशे धकेलने की जगा खुद को आगे बढ़ाने की ताकत लगाएं तो वो हमारी जीवन के लिए कुपलब्दी होगी और जो वेक्ति अपने दम पर अपने जीवन को उचाई तक पहुचाते हैं वे और लोगों के लिए एक आदर्स बन जाते हैं सभी लोग उनसे प्रेड़ ना पाते हैं मैं अक्सर कहता हूँ मनस्तिती कैसे बदले सबसे पहली बात तो ये देखे अपने जीवन के अनभाव को देखे मैं समेज सिखर जी के ही बात करता हूँ समेज सिखर जी जो लोग आते हैं यहां बंदना करते हैं बंदना का रास्ता कितना दुरू है 9 किलो मेटर चुनना 9 किलो मेटर की बंदना और 9 किलो मेटर उतरना ये कष्ट प्रदर रास्ता है ये कष्ट प्रदर यात्रा है लोगों के लिए सहज नहीं है किसी भी विक्ति के लिए ये बहुत कठिन है क्योंकि आज जिस तरह की लोगों की जीवन सहली है वो तो दो सो मीटर भी पैदल चलने के लिए राजी नहीं होते सरीर उसके लिए तयार नहीं होता लेकिन फिर भी लोग इस दुरूह यात्रा को भी बड़ी प्रशन्दता के साथ पूरी करते हैं क्यों कि हमने उसे एक्सेप्ट किया है कि यात्रा कठिन जरूर है पर हमें करना है और एक बार यात्रा करके नीचे आते हैं तो अपने आपको कृता और तसा महसूश करते हैं कि मैं तो भी मुह गया मैं तर गया यही होता है यह क्या हुआ अगर उसी वेक्ति को कहा जाए कि तुम को तीन किलोमेटर तक जाकर के वापस आना है और वो भी बात अगर डंड़ सरूप दे दिया जाए तो सामने बाले को बड़ा कष्ट होगा 27 किलोमेटर की यात्रा करने के लिए तयार है पहाल की यात्रा करने के लिए तयार है पर 3 किलोमेटर की पैजल यात्रा के लिए मन तयार नहीं है ये दुखदाईयो सुकारी मतलब क्या है मतलब यही है कि ये यात्रा हमने स्विकार ली इसलिए दुरुय यात्रा भी सुगम हो गई और जिसे हम सुगार नहीं करते वो सुगम भी हमारे लिए दुरुगम बन जाता है तो मरस्ठति को बढ़ने के चार सुत्र देता हूँ जो कोई कैसी भी situation हो चाहे जैसी परिस्थिती हो उसे accept करे पहले बाद, स्वीकार करे मुझे इसमें रहना है चाहे बिपत्ती हो चाहे बिशमता हो चाहे अन्य कोई बिमारी हो, या कोई बियोग हो, ये मेरे जीवन की बिपरीत ताका देो तक है हम इसे accept करते हैं श्वीकार करते ही चीजे सहज होने लगती है चीजों को जो हम श्वीकार करते हैं तो वो हमारे लिए भारी हो जाती है तो हम उसको सबसे पहले चरण में श्वीकार करे जो है, ठीक है दूसरी बात हमारे जीवन में जब भी विप्रिष्टिती आएं तो हम उसको लेकर सकारातमक देखना सुरू करें श्विकार करने के बाद उसके विशे में सकारातमक सोचे यानि दुख में सुख खोजें प्रतिकूलता में अनुकूलता देखें बिपत्ती में भी संपत्ती देखें तो वो आपको अच्छा लगने लगेगा जैसे दुख में सुख खोजने की बात है आपको लग रहा है कि मेरे सामने की परिस्टिसी बहुत खराब है लेकिन आप अगर देखेंगे तो दुख में भी सुख हो सकते है मैं आपको बताऊं मेरे पास एक इस्थान पर एक साथ दो महिलाया आई पांच मिनट के अंतराल से एक महिला इसलिए बहुत दुखी थी और बहुत रो रही थी कि उसका पत्ती शराब पीता पत्ती में एक कमी थी सराब पीने की बाकी हर जगा की हर छेतर में उसकी लाइकी थी पत्ती बहुत दुखी थी वो इस बात के लिए एक बहुत छुब्द भी थी दुखी भी थी कि मैं कहां नरक में फस गई मैंने उसको अपने तरीके से समझाया पती सराप पी रहा है पतनी दुखी है क्योंकि उसको पती की सराप दिख रही है उसके पती की और जितनी अच्छाइया थी वो बिलकुल नहीं दिखे एक दूसरी महिला आई उसका पती भी सराप पीता था लेकिन जब उसकी बात आई तो उससने कहा महराजजी मैं क्या बताऊं मेरे पती बहुत अच्छे हैं और मैं तो ये चाहती हूं कि मेरे पती जीसा पती सब को मिले सामने वाले ने बोला यह तो सराब पीते तुम कह रहें सब को मिले कमाई पूरी है बच्चों का ध्यान देते हैं मानती हैं यह सराब उनकी एक कमी है यह भी छूट जाएगे सराब पीते हैं उनकी कमी यह छूट जाएगे लेकिन बाकी तो अच्छाईया हैं मैं तो ये भी देखती हूं कि बहुतों के पती भले सराब नहीं पीते पर रोज लडाई करते हैं बहुत सारे पती ऐसे हैं जो कमाई नहीं करते हैं और भाउनाओं का ख्याल नहीं करते हैं मैं इस अर्थ में अपने आपको भाग साली करते हूं अमराजी धरमकारे में मेरी पूरी शूट है वो कहते है तुम्हे जो करना है शुकर हो तो मैंने बिटाए कर लिया पहले सोचा कि अपना सराप छोड़े छोड़े लेकिन मुझे लगता कि अब ये नहीं है तो मैंने सोचा एक सराप को पकल करके जीवन को खराब करने क्या पिक्षा है इसे श्विकार कर लो उनको उनके हिसे में जिने दो मुझे मेरे हिसाब से जिने दो क्या आप ऐसे सोच रख सकते है अच्छाई देखें बुराई नहीं लोग बुराई में आपको बुराई में अच्छाई देखने के लिए करता हूँ और लोग अच्छाई में भी बुराई देखते है बुराई में अच्छाई देखोगे जीवन अच्छा बनेगा और अच्छाई में बुराई देखोगे जीवन खराब हो जाएगा तो बुराई में अच्छाई देखिए प्रतिकूल की एनकूल व्याख्या करना सिखिए दुख में सुख खोज ना सुखिए बिपत्ती में भी संपत्ती देखिए मेरे संपर्क में एक सजन थे उनको बहुत बड़ा नुकसान हुआ उनके मित्र ने आकर कि कहा मराजी इनको बहुत भारी नुकसान हुआ उन्हेर ने का नहीं मराज मुझे नुकसान नहीं हुआ नसीहत मिली ये सोच आप बना सकते एहces अद्मी कभी दुखी होगा करें, नमबर एक, नमबर दो प्रतिकूल की अनकूल व्याख्या करना सीखे, उसके प्रति शकारात मग द्रिष्टी रखे, और नमबर तीन धैर रखे, मन में अधीरता उत्पन ना होने दे, ये सोचें, थोड़े समय बाद सब ठीक करना चाहिए, हतासा को अपने मन में हावी मत होने दीजे, तो जीवन में सब बाते अपने आप अच्छे से घटित हो सकेगे, महरा स्री, अनिल जी महता, पानी पुरी के ठेले पर अमीर गरीब सब प्लेट लेकर के खड़े होकर के गोल गप्पे का इंतिजार के बाद भी आनंद लेते हैं, लेकिन हम सभी प्रभू के चरणों में पूजा की ठाली लेकर खड़े होकर पूजा के फल का आनंद नहीं ले पाते हैं, तो भारा स्री, पूजा के ठाल में कौन सा चटपटा भक्ती का मसाला डाले हैं, जिससे पूजा के आनंद से हिरदय प्रफुलित हो जाए, गोल गप्पे फीके हो जाए, एक बार फिर से सवार करें, पानी पूरी के ठेले पर अमीर गरीब सा प्लेट लेकर के खड़े होकर के, गोल गप्पे का इंतिजार के बाद भी आनंद लेते हैं, लेकिन हम प्रभु के चरणों में पूजा की ठाली लेकर खड़े होकर, पूजा के फल का आनंद नहीं ले पाते हैं, तुम्हारा स्री, पूजा के ठाल में कौन सा चटपटा भक्ती का मसाला डालें, जिससे पूजा के आनंद, पूजा के आनंद से हिदय प्रफुलित हो जाए, और गोल गप्पे फीके पड़ जाए, मैं तो आप से कहता हूँ, कि पूजा की ठाली में किसी मसाले को डालेने की जिर्वत नहीं है, बहुत अच्छा उधारन दिया है, कुशी उधारन से मैं उत्तर दे रहा हूँ, कि पूजा के ठाल में किसी और मसाले को डालेने की जिर्वत नहीं है, पूजा में गोल गप्पे जैसी रुची जगाने की जिर्वत है, जिस दिन गोल गप्पो जैसी रुची तुमारे भगवान की भक्ती में लग जाए, तो तुमारे जीवन में उत्ता ही आनन्द आएगा, बलकि उससे भी आधिक आएगा, लोगों के साथ मुश्किल ये है, कि उधर रुची है तो उधर लाइन लगाने के लिए, रहात में प्लेट लेके खड़े होने के लिए राजी हैं, इधर रुची नहीं है, इसलिए इसा भार लगता है, हर मनिस को चाहिए कि अपने धानमी कारियों को अपने जीवन के उत्थान का एक आधार माने, और उसे अपनी प्राथ्मिक ताओं की सूची में सबसे उपर रखे, जब वो ऐसा करेगा तो उसके जीवन में जो रस आएगा, आनन्द आएगा, वो सब खतम, अब मैं तो ऐसे बहुत को जानता हूँ, जो कभी गोल गप्पे खाते थे, और आप ऐसे लग गए, कि अब गोल गप्पो का मुँ ही खतम, जीवन की कथा ही बदर गई, जीवन की धारा को परिवर्तित करने का यही एक मात रास्ता है, महारा स्री, नितिन जेन बिनौली बागपस से चरणों मबंदन करती हूँ कह रहें कि महारा स्री, किसी ने क्या मन को छूलेने वाली खूब बात कही है कि, जिंदगी मा जैसी होनी चाहिए, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, कि दूसरों के पास कैसी है, सब को बस यही लगता है कि मेरे पास सबसे अच्छी है, तो महारा स्री, मेरी संकाहिए है कि हम अपनी जिंदगी को मा जैसी कैसे बनाएं, कि हमें अपनी जिंदगी सबसे अच्छी लगने लगे, क्रपया समाधाने, बहुत अच्छा वाक्त है, जिन्दिगी को मा जैसी होनी चाहिए जो सबसे अच्छी लगे हम अपनी जिन्दिगी को मा जैसी कैसे बनाए जो हमें सबसे अच्छी लगने लगे हमारी जिन्दिगी सबसे अच्छी लगने लगे देखिए विक्ति कि जिसी जब मा के प्रती जाती है तो माँ से इतना भी भूत होता है कि अभी कोई सोचता है नहीं कि इस माँ के अतरिक ते मेरी कोई और माँ होती माँ से प्रेम होता है तो माँ से प्रेम होता है माँ उसे अच्छी लगने लगती लेकिन मनुश के साथ कुछ विडमना दूसरी है उसे अपनी जिन्दगी से कम औरों की जिन्दगी से लगाओ ज़्यादा है विक्ति अपने जीवन में ज्याखने की कोशिश कम करता है दूसरों की जीवन में ज्यादा ताग ज्याख करता है उसका क्या हो रहा हो कैसे जी रहा हो कर रहा है क्या नहीं कर रहा है जिस दिन तुम्हें अपने जीवन से प्रेम होना शुरू हो जाएगा तुम्हारे जीवन में वह सब कुछ घड़ जाएगा जिसकी तुम अपेक्षा करते हो तो अपने जीवन से प्रेम करो अपनी तरफ देखो महारा स्री निर्मल कुमार जी जेन जिला अलवर से इस्थान सुननी आ रहा है जिला अलवर से नमोस्तुर बिदित करती हो कहरें कि महारा स्री हम मंदिर का निर्मान करा रहे हैं क्या मंदिर में गर्ब गरहे के बगल में जरूका रख सकते हैं गर्ब गर्वा क्या थीक बाजिव में जहरूख़ा खासकर धख्षिअ होना चीए गर्वा कर बंद होता है फिर भी जो मंदिर का निर्वान करा रहे चात्रा हूँ मेरी संका यह है कि महराजी मेरी वेश्ट फ्रेंड की माता जी को कैंसर वीमारी है महाराश्री करपया बताइए उनके अच्छे स्वास्त के लिए में और क्या और मेरा परिवार क्या कर सकता है करपया हमें तर दीजिए साथी साथ महराजी प्रामानिक समुह की योर से हम आपको बहुत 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 नमोस्तु निवेदित करती है प्रामानिक समुह की खबर आई है कि उन्होंने कल से पाट साल आपनी प्रारंब कर दी हमारत जी आपका आशिवाद चाह रही है कि बहुत अच्छी बात पहले तो मैं मानन्या को आशिरबाद देत ही वंडर उमेन ऑप जैनिजम ये साइद इसका बिशा यही है ना जो भी हो तो बहुत अच्छा कारिकर्म चल रहा है और लोग उसमें भाग ले रहे हैं मैं सभी लोगों से कहूंगा कि अपने बच्चों को इसमें सम्मिलित कराएं ताकि वे अपने जीवन में संसकारों को गर सके ये इनको देखना चाहिए आपका सवाल बहुत अच्छा है कैंसर हुआ है बेस्ट फ्रेंड की मा को कैंसर हुआ है उनके लिए भावना भाय और उनसे कहे कि वे अगर नमोकार मंतर जानती हो तो नमोकार मंतर का लेखन करे साथी साथ भावना योग करे नीमित नमोक ही अच्छा परिणाम आता है जो भी चिकित्स की परामर्ष है और चिकित्सा की शुधा वो तो ले ही ले लेकिन उनके साथ यह इन तोनों चीज़ों को करते हैं तो इतना सुनिशित है ऐसे विक्ति की कभी अकाल में मौत नहीं होगी वो बहुत सांती और बेदना मुक्त होकर अपना जीवन जी सकेंगे अरस्ति प्रभिया सिंगें गड़ा कोटा जिला सागर से नमुस्त निवेदित करती है कि कहा जाता है कि जिन्दिगी की आधी नाकामियों का कारण घोड़े की छलांग लगाते समय उसकी लगाम खीच लेना होता है तो हे गुरवर हम अपने जीवन की ऐसी नाकामियों को कैसे सफलता में बदल सकें एब हम अपने जीवन की पूर्ण जीवन की पूर्ण छमता के साथ विकास कर सकें क्रपया मार्ग दरसंदी जीए बहुत अच्छा वाक है मुर्श की आधी नाकामियों का कारण घोड़े के छलांग लगाते समय उसकी लांग लगाम खीच जिलेने जैसा है पहले लोगों के साथ होता है जब लोग आगे बढ़ने को होते हैं तब ही उसकी लगाम खीच ली जाती है सबसे पहली बात तो ये है कि हर वेक्ति को जमीनी हकीकत को समझ कर धरातल को समझ कर के ही छलांग लगाने की कोशिश करनी चाहिए और ऐसे छलांग कभी न लगाए कि छलांग लगाते समय हमें लगाम खीच ना पड़े और एक बार छलांग भर लिया तो उस पार ही जाए बीच में रुकने का काम नहीं अपने जीवन की सफलता हम पाना चाहते हैं तो मैं तो कहता हूँ छलांग लगा कर के सफल नहीं हो कदम कदम चल कर के सफल हो आजकर एक बिड़मना है कि लोग एक साथ सौ सीड़ी चलने की कोशिश करते हैं मैं लोगों से करता हूँ एक साथ सौ सीड़ी चलने की जिगा एक एक करके हजार सीड़ी चलने की छमता अपने भीतर बिक्षित करो एक एक करके अगर चलोगे तो हजार सीली चल सकते हो एक साथ सौ सीली चलने की कोशिच में कब तुम्हारी कमर तूट जाए कहा नहीं जा सकता इसलिए सफलता के छेतर में वेकली को कदम दर कदम चलना चाहिए और अपना लक्ष सही रखना चाहिए और लक्ष के प्रती अपनी बुद्धी को अनुवंधित रखना चाहिए संकल्पित होना चाहिए समर्पित होना चाहिए और उसके लिए अपना सर्वस्षेष्ट लगा देना चाहिए जब तक मेरे लक्ष की पूर्ती नहीं होगी तब तक हम दम नहीं लेंगे ये सोच बना करके चले तो कहीं कटना ही नहीं हो सकते हैं का समाधान में चार बातें बताई थी लेकिन इसी प्रश्ण को मैं दुबारा इसलिए प्स्तृत करना चाहि रहा हूँ कि यह प्रश्ण के उत्तर की जरूरत हम से ज़्यादा आज के बच्चों को है तो हे गृर्वर मेरी आपसे गुजारिस है कि यही चार बातें बच्चों को उनकी भासा में करपया समझाएं, जिससे की हमारा जीवन अच्छा हो सकी। देखो मैंने कब कौन सी चार बातें कहीं मुझे ही पता नहीं। मैं तो जो बोलता हूँ इस पॉन असली जो निकलता है तो बोल देता हूँ। अब मुश्किल यह है कि मैं अभी बोलूँगा मुझे पता नहीं कब कब क्या क्या बोला। लेकिन जो भी बोलता हूँ वो सही बोलता हूँ इतना भरोसा रहता है। आपने एक सवाल किया है और बच्चों को केंदरित करके बत किया है। तो आज मैं बच्चों को केंदर में रख करके मन को नियंतित करने के चार सुत्र आप सब को देता हूँ हो सकता है ये बच्चों के साथ बड़ो केले भी लाबदाई हो क्योंकि मन के चंचलता के सिकार बच्चे बड़े सब है और सब को इन सब की जरुवत है इसलिए आज चार वातें बच्चों की प्रमुकता से मैं दे रहा हूँ बच्चों का मन चंचल होता है तो वो बच्चे अपने मन की चंचलता को दूर करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने लक्ष को फिक्ष करे उसके लिए संकल्पित रहे कि मेरा जो लक्ष है मुझे उस लक्ष की पूर्ती करनी है जैसे खास कर बच्चों की शिकायत होती है पढ़ाई करते समय उनका मन चंचल हो जाता है बच्चे के लिए माबाप पढ़ने के लिए बोलते हैं और बच्चे चंचलता के करने इधर उधर काम करने लगते हैं बच्चों को ये अपना टार्गेट बनना चाहिए कि मुझे पढ़ना है तो जिस समय पढ़ना है उस समय केवल पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है अगर वो लक्ष पढ़ाई का उनके शामने होगा तो मन इधर उधर नहीं जाएगा उन्हें ये रखना चाहिए कि मुझे अपने लक्ष की पूरती करनी है मेरा जो काम है वो मुझे करना ही है अगर ऐसा करोगे तो मन में चंचलता नहीं होगी जैसे बहुत सारे बच्चे होते जो पढ़ाई को प्रमुकता देते हैं उनको हमर करना है तो करते हैं वो उनकी प्राइरिटी में आ गई है ये मुझे करना है को दूसरा भी धर उधर करें ये वो सब काम बाद में पहले मुझे करना है तो पहले बात अपने लक्ष के साथ अपने आपको संकल्पित करें अपनी प्राइरिटी में वो ही रखें कि प्राइरिटी मुझे ये करना है मुझे ये करना है मुझे ये करना है ये बात हम अपने मन के साथ जोड़ेंगे तो बच्चों के मन में कभी चंचलता नहीं आएगी तीसरी बात जब मन इधर उधर भागने लगे तो उस समय कुछ अच्छा सुनने लगे अच्छा पढ़ने लगे और किसी से अच्छा मारदर सन ले जिससे मन की उचाट कम हो जाए मन को जब मोटिवेशन मिलता है तो हम अपने मन में बहुत कुछ इस्थिर्टा लगा सकते हैं ला सकते हैं और कई बाद किसी के कारण से जब मन में इस्थिर्टा आजाती है दूसरों को देकर दूसरों के बहवार को देकर तो उस समय हम कुछ पहना सुरू कर दें तो अपने मन में श्थिता ला सकते हैं महरसी प्रकास चंजी पहाड या एचल करंजी से नमुस्त निविद्ध करती हुए कह रहे हैं कि एक भ्रमर बिना फूल को हानी पहुचाए उस फूल की रस को ले लेता है हम भी मानावतावा समाज को हानी पहुचाए बिना शौम वापरणदा दायक व्यक्तित्व कैसे निखार सकें भौरा बन जाओ तो निखार सकते हुआ महुरा क्या करता है फूल को आगात पहुँचाए बिना रस लेता है हम भी इस पूरी के पूरी वानोता से उसे आगात पहुँचाए बिना उसका रस ले सकते पर उसके लिए हमें भ्रमर जैसा गुन चाहिए भ्रमर मधुर गुंजार करता है फिर फूलों पर बैठता है एक तरफ ततस्त हो करके बैठता है दो तरह के प्रानी है एक मक्षी जैसे एक भृमर जैसे मक्षी भिनमिनाती है और भृमर की गुंजार होती है मक्षी की भिनमिनाट कभी पसंद नहीं आती और भुमर की घुंजार सब को आनंद देती है अपने जीवन में हम कुछ ऐसा करे जो भौरे जैसा हो जो हमें खुद सुखद अनुभूती कराए और हमारे संपर्क में आने वाले लोगों को भी उसके लिए हमें एक ख्याल रखना चाहिए कि आज इस फूल से मैं रस ले रहा हूँ कल दुबरा मुझे इस पर बैठना है इसलिए इसका आगात हमें नहीं करना इतनी समझ हो जाए तो सब चीजे ठीक हो सकते स्रीमती गुर्माला निर्मिल कुमार जीजेन रोठियाई जिला गुना से चरणों में नमुस्त निवेद करती है कि पुझसरी मेरी संका यह है कि जब रात्री में हम सपने देखते हैं तो क्या हमें सपनों में भी दोस्त लगते हैं सपनों में भी हमें पुन्यासरा होता है और क्या सपने हमको हमारे परिणामों के अनुसार आती है और किस तरह के परिणामों से हमें कैसे सपनी आती है कृपया समाधान करें सपनों से जुड़ा सवाल है इसके कई पहलों है सबसे पहले हम सपने के विशे में जाने की सपन है क्या फिर हम जानेंगे इसमें हमें दोस लगते हैं, पुर्ने लगता है, पाप लगता है या नहीं लगता है और फिर तीसे चनल में क्या पुछा है, सपनों में? सपने हमको हमारे परिणामों के अनुशार आती हैं क्या? क्या आते हैं, सपने हैं क्या? सपनों के विशे में मेडिकल साइंस मनोविज्ञान आयरवेद और जोति शाच सब में अलग अलग बाती कही गई है इनि में सब पर काफी विस्तार से चाचा और धर्म सास्तों में भी सपनों की चर्चाच मेडिकल साइंस के अनुशार रात्री में जह हम सोते हैं तो हमारे स्नाईव तंत्र में संकोच होता है और स्नाईव तंत्र में संकुचन होने के कारण मस्तिष के स्नाईव तंत्र में संकुचन होता है तो हमारे अंदर स्वपन की स्रिष्टी होती मनविज्ञान के अनुषार हमारी तीन प्रकारी की इच्छाएं होती है व्यक्त इच्छा, अव्यक्त इच्छा और रुद्ध इच्छा हमारी व्यक्त इच्छाएं तो प्रकट होती है लेकिन जब हम सोते हैं इस नाईव तंत्र के संकुचन के करण अव्यक्त और रुद्ध इच्छाएं बिभिन्न प्रतीकों के माध्यम से प्रकट होती आईरवेज के नीमा नुशार बात, पित, कफ इन तीन दोसों के निमित्त से सपने आते है जोतिस सास्त के नुशार किसी भावी घटना के संसूच नात सपना आते हैं जो निद्रा निद्रा पचला पचला अधी कर्म है उसमें हमारे अंदर सपन आते हैं तो यह सपने की बात है, सपने के संदर में पहली बात तुम एक कहूंगा अस्वस्त वेक्ति के सपने का कोई अर्थ नहीं होता स्वस्थ वेक्ति के भी श्वपन प्राया वर्थ होते हैं कचित कजाचित कोई कोई श्वपन जो स्वस्थ वेक्ति को आए उसके कुछ अर्थ होते हैं महापूर्सों के जन्मे से पहले उनकी माताएं तिर्थमकरादी की माताएं सोला सोला सपने देखती हैं अन्य महापुर्सों के जन्म के पूरवी जो सपने देखे जाते हैं, वो भावी घटला के संसूच नार्था होते हैं, जो तिस सास्ते से बताता है, लेकिन इसमें भी वेक्तिका स्वस्त होना, और किस समय, किस तिथी में कौन सा सपने देखा है, उसके अनुरूप उसका फला जागृत उपयोग और एक सबसूप उपयोग, जीवन में जो भी विशुधी की बात है, वो साकार जागृत उपयोग में, संमेक दत्तन की प्रापती भी साकार जागृत उपयोग में होती, सुपत अवस्ता में नहीं, तो इससे ये फलित होता है, कि जब हम जागृत तभी विशेष पुन्य करेंगे और जब हम जागरित होंगे तभी हमारे दोरा विशेष पाप होगा जागरित अवस्था में हमारे जो परणाम होते हो बुद्धी पूरवक होते हैं स्वप्न अवस्था में हमारे जो प्रणाम होते अबुद्धी पूरवक होते है यद्देपी स्वपनवस्था में भी कर्म का बंद होता है लेकिन जो क्रिया हम सपने में कर रहे हैं उसके बंदने वाला कर्म और जो क्रिया हम साक्षात कर रहे हैं उससे बंदने वाले कर्म में जमीन आसमान का अंतर होता है स्वप्न अवस्था में किये गये करम में अज्यात अभाव है इस लिए अभुद्धी पुर्वक होने से अलप बंध होगा और जागृत अवस्था में होने वारा अबंद विसेस बंध होगा तेब्र संकलेश या तेब्र विशुद्धी दोनों जागरित अवस्था में होती है, शुप अवस्था में नहीं महरासी प्रमोत कुमार जैन पापडिवाल महावी नकर दुर्गापुरा जैपुर से नमोस्त नविदित करती हुए कह रहे हैं काटे तो यूही बदनाम है, जबकि चुबती तो निगाहें भी है, काटती तो कड़वी जवान भी है, प्रस्निया है कि हम किसी एक को टार्गिट बना करके उसी पर सारा दोस लगा देते हैं, जबकि उतने ही गलत तो और लोग भी हैं, फिर उनको हाइलाइट क्यों किया जा बहुत अच्छा वाक कहा, काटे तो वरत ही बदनाम है, चुबती तो हमारे निगाहें भी हैं, और काटती तो जबान भी है, बात बिलकुत सही है, पर बनुश का नजरिया जिसके पती जैसा हो जाए, वो दिखता है, मैं तो ये भी देखता हूँ, कई ऐसे लोग हैं, जिन हूँगा, कि कभी भी अपने नजरिये को ऐसा न बनाओ, कि तुम्हे कोई चुबहे या तुम किसी को चुबहो, हम जहां तक बने, सब के साथ सुखत अनुभूती दे सकें, अरा स्री स्री साथ, शानी, जैपर से नमौस्त निवेजित करती है, कि गुर्देव, मेरा प्रश कैसे करें, ताकि हम अपने लक्ष तक कहुँच सकें, कृपया मारक धरसंदीजे, बहुत सही बात है, हम किशी भी दिष्ञा में चले, हम किटना भी बड़ा पुर्शार्थ करें, चाहे कितना भी उचा प्रयत न करें, प्रयतन से भी ज़्यादा महत पून प्रयतन की दिश हमारी जादे क्या है प्रितने की दिशा क्या है सही दिशा में किया गया छोटा सा पुर्षार्थ महान फल देता है और गलत दिशा में किये गए बड़े बड़े पुर्षार्थ भी अर्थहीन होते है दीमक के दोरा यदपी सतत प्रितन है लेकिन वो भी नास के लिए है हमें दिमक की तरह काम नहीं करना हमें चीटी की भाती काम करना जो पहाल भी चढ़ जाती है वो सदद चल रही है चल रही है सजनात्मक दिशा देने से ही हम अपने जीवन को आगे बढ़ा सकेंगे तो हमेशा अपने अंदर ये समझ हो हमारे जीवन को सजनात्मक दिशा मिले और हम अपने जीवन को उशियन रूप गती दे सकें भारत भूचन जी अलवर से नमोस्तु निवित करते हूँ पूछना चाह रहे हैं कि महरा स्री आज दामपत जीवन में दिन प्रती दिन टकराव क्यों बढ़ रहे हैं दामपत जीवन को सहजबा सुखमय बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए दामपत जीवन में दिन प्रती दिन टकराव क्यों हो रहे हैं ये आज की सोच है यदि भी हमेशा रही है लेकिन आजकल ज़ादा है पहले लोग पती-पत्नी की भाति रते थे अब पती-पत्नी की भाति नहीं रते है हस्बेंड वाइब की भाति रते है और अब हस्बेंड वाइब का भी concept धिरे-धिरे बदलता जा रहा है अब एक दूसरे के life partner होने लगे और यह जो partner सब्द है न यह सब्द ही थोड़ा सा मुझे नहीं जसता यह partner जहां है वहाँ भागीदारी वाली बात हो गई और यह जहाँ जीवन में इस तरह की भागेदारी, हिस्षेदारी की बात हो गई तो वहाँ जीवन के हिस्से ही हो जाएंगे एक रूपता नहीं होगे हमारे हाँ जो संबंध बताए गए है वो दोनों के साथ पती पतनी के साथ एक नितांत भावनात्मक संबंध रहा है और जब तक भावनात्मक संबंध प्रगाल नहीं होता तब तक एक दुसरे कि संबंधों में मधूरता नहीं आती आज भावनात्मक्ता गौन होते जा रही है और बुद्धिवाद बहुत तेजी से उभर रहा है जब मनुश की बौधिकता हावी हो जाती है भावनाएं सूखने लगती है तो संबंधों की सरस्ता समाप्त हो जाती है मैं इस कहूंगा कि हम भावनाओं को प्रमुखता दे पुराने समय में ऐसे नेक उधारन बिले हैं कि लोगों ने एक दुसरे के भावनाओं को समझा है जाना है और उसका सम्मान किया है एक दुसरे के बीच में भी अलग-अलग एक आउंट आने लगे अलग-अलग पैके जाने लगे सोच जब व्योसाइक हो जाएगी तो फिर प्रेम कहां ठिकेगा प्रेम तब ठिकता है जब एक दूसरे के प्रती पून समर्पन का भाव होता है ऐसा भाव निरंतर बढ़े तो लोग एक दूसरे के साथ न किवर अच्छे से जी सकते हैं अपितु दो देह में एक प्रान जैसा आदर सुपस्तित कर सकते हैं हमारे देश में ऐसे नीक लोग हुए जिन लोगों में आपस में संबंध इतने मधुर बने कि मत पूछो तो वो संबंधों में हमें अपने इस भावना को प्रमुक्ता लेने की बात सोचने चाहिए मारा स्री लगातार प्रशने आते ही जा रहे हैं मैं सब लोगों से कहना चाहूंगा कि जब तक कि अगली सूचना ना मिले तब तक कि लिए आप लगातार ओन्लाइन प्रसन ही यहाँ पर भेजें क्योंकि वही प्रसन यहाँ पर लिए जा रहे है प्रामानेक एप के माध्यम से आप अपने प्रसन यहाँ पर जरूट भेज सकते हैं मारा स्री, हीरा जी बढ़ जात्या, हजारी बाक से नमुस्त नमुस्त करती हूँ कह रहे हैं कि मारा स्री, आज कल त्यवहार और ब्यावार दोनों ही फीके लगने लगे हैं, आज कल त्यवहार और ब्यावार दोनों ही फीके लगते हैं, दोनों को रस्दार बनाने के लिए क् करना चाहिए कुछ नहीं केबल रुची जगानी चाहिए लोगों की रुची बदल गई तो तेहवार फीके पढ़ने लगे इसी तरह लोगों की रुची बदल गई तो वहवार फीके होने लगे आज भी लोग अगर अपनी रुची को जगाने में शमर्थ होते हैं तो तेवार और वहवार दोनों ठीक होगा और वहवार में भी तेवार की जिलक होगी सोच बदरिये, चिंतन की दिशा बदरिये हर्विक्ति को यह सोचना चाहिए कि हम एक समाजिक प्राणी है और हमें एक दूसरे के साथ हिल मिल करके रहना चाहिए अपने बहवार को मधूर बना करके चन्ना चाहिए तभी हम कुछ अच्छा कर सकेंगे मरा जी सद्शार जिंतर के आपके चुरणों में बंदन करती है के हैं कि ब्यवार में मैं सबसे मिलजूल करकर रहूं यह मेरे लिए अच्छा रहता है ब्यवार में का रोज में अपने जीवन में कैसे ताल मिल बठाओं सबसे हिल मिल कर रहते वे भी अपने अंदर ये अहसास करो कि मैं सब के साथ अधा करके भी सबसे अलग हूँ आप लोग दो लाइने मेरी भावना में पढ़ते हो फैले प्रेम परस पर जग में मोहों दूरी ही रहा करे अर्थाद सबसे हिल मिल करके रहना लेकिन किसी से मोह नहीं करना इन अधिनाओं संयोक की तरह जीना जैसे आप यात्रा करते हो यात्रा में आपको अनीक लोग बिलते हैं उनके साथ बड़ा प्रेम भी रहता है मदुर्शंबंद भी होते हैं मौत अच्छी अच्छी बाते भी होते हैं लेकिन उसके बाद भी इस चीज का अहसास होता है कि मैं इन से अलग हूँ अपने करतब भाओ के नाते हम एक दूसरे के साथ मिल जूल करके रहें लेकिन आत्मस सत्ता का अहसास हर प्रानी को बनाए रखना चाहिए जब ऐसी शद्धा और ऐसा विश्वास अपने अंतरंग में जमेगा तो सब के साथ रहते वे भी स्वैम में रमे रहने की छमता विख्षित हो सकेगे महारास्री सीतल जन हिंद मोटर्स आपके चरणा में नमुस्तु निविद करती है कह रहे है कि मैं आपका नित्य प्रवचन और संका समाधान सुनती हूँ कुछ दिन पहले ही मैंने प्रामानिक समूह के संका समाधान के किप्स लाइटिंग से जुड़ी हूँ मैं आपके समक्ष आकर ही आसिरबाद लेना चाहती थी किसी कारण बस ना सकी मैं अपने कायरे को अच्छी तरह कर सकूँ मुझे आसिरबाद दीजिए मेरा प्रशने है कि महारास्री खूबी और खामी दोनों ही होती है खूबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में जो तरास्ता है उसे खूबी और खूबी नजर आती है और जो तलास्ता है उसे खामी नजर आती है तुमारा स्री हम अपने हिर्दय को ऐसा कैसे बनाए जिससे खूबी ही नजर आए खामी नजर ना आए सबसे पहले तो मैं उन्हें आशिरवाद देता हूँ कि उप्रमानिक समुह से जुड़ी है जितने लोग प्रमानिक समुह से जुड़ कर काम कर रहे सभी को मेरा आशिरवाद अपने का खुबी और खामी दोनों होती है हम कैसे करें कि हमें खुबी ही दिखे खामी न दिखे, मैं कहता हूं बिलकुल नहीं, खूबी और खामी दोनों होनी चाहिए, तभी जीवन की पूर्निता है, तरासने से खूबी और तरासने से खामी, मैं आप सबसे कहूंगा, खूबी और खामी दोनों अपने भीतर रखो, अपने आपको इतना तरासो कि तुम्ह तुम्हारी खूबियां बढ़ते जाए और अपने आप में इतना तलासो कि तुम्हें तुम्हारी खामियां दिखे और उन्हें दूर कर सको खुद की खुबी को कम, खुद की खामी को ज्यादा देखो खुद को तरासो, औरों को तरासो औरों में खुबी देखो, खुद में खामी औरों की खामीों को अंदेखा करो, खुद की खुबीों को अगर अपने जीवन को उचा उठाना है तो खुद की खुबी को बढ़ाने की कोशिश करो खामियों को गठाने की कोशिश करो और औरों से यदि कुछ लाव लेना है तो उनकी खामियों को अंदेखा करके खुबी का फाइदा उठाने की कोशिश करो अमेका जैन जबलपो से नमुस्तु नवेत करती है कि हम भावना योग में प्रत्यक्ष रूप से भावना बाते हैं यदि हम यही भावना प्रत्यक्ष रूप से भगवान से करें तो यह निदान नहीं होगा क्या देखे निदान क्या है ये तो मंगल भामना है अपने जीवन को स्वस्त सकारात्मक सांत और सहज बनाने की ये भोगों की आकांग्षा नहीं है अपने जीवन को सहज बनाने की बात है भोगा कांग्षा निदानम इसको निदान नहीं मोलना ये प्रसस्त धर्मध्यान है जो हम रात भर रोसनी देता है, वही सुवह होते ही बुझा दिया जाता है। प्रसन यह है कि जब पूरी दुनिया स्वार्थी है, तो फिर हम लोगों पर स्वार्थी होने का इल्जाम क्यों लगाती हैं। करपया समाधान करें। हम पर कोई स्वार्थी होने का इल्जाम लगाए, तो हम बिल्कुल बुरा ना मानें। पर हम किसी दूसरे के प्रती स्वार्थ पुन वहवार ना करें। एक बात हमें इस धारने में भी देखना चाहिए। काम पूरा होने पर दिया का बुझ जाना या बुझा देना, कभी कि किसी के लिए नुक्सान का करण नहीं बनता है। लेकिन दिया जल रहा और उसके उजाले को लूट लेना, औरों को अंधेरे में जीने के लिए भी शब्त करना, ऐसा स्वार्थ कभी नहीं होना चाहिए। मैं कहता हूँ, तुम्हें स्वार्थी बनना है, बनो। पर ऐसा स् स्वार्थ से किसी का स्वार्थ टकराएं नहीं, स्वार्थी होना बुरा नहीं है, अपने स्वार्थ की पूरती में दूसरों के हितों में बाधग बनना बुरा है। किसी के स्वार्थ को कभी टकराने मत दो, किसी के स्वार्थ को कभी खंडित मत होने दो, अगर आप दूस दूसरों के स्वार्थ को टकराओगे, दूसरों के स्वार्थ को खंडित करोगे, तो इसका कभी अच्छा परिणाम नहीं आएगा, इसलिए स्वार्थी बनना बुरा नहीं है, दूसरों के स्वार्थ को प्रभावित करना बुरा है, सच्चे अर्थों में स्वार्थी कौन है जो एक संत है जो अध्यात्म के मारग में लगे है आज हम लोग बड़े स्वार्थी है यह हर साधक स्वार्थी है क्योंकि वो अपनी आतमा का हिद दिखता है और मैं चाहता हूँ ऐसे स्वार्थी आप भी बनो लेकिन हम सेल्फिस नहीं है स्वार्थी वो जो स्वार्थी प्रोजन को करे और सेल्फिस वो जो केवल अपना मतलब सीधा करे दूसरों को परिशान करे उस दिन मैं बुरा हो जाओंगा जिस दिन मैं अपने स्वार्थ के पीछे आप लोगो काहित करने लगूँगा आपके स्वारत में बाधख बन जाओंगा तो दिया जाने के बाद बुझ जाए समय उजाला होने के बाद दिया बुझाए जाए तो कोई बुराई नहीं लेकिन रात अंधेरे में दिया के उजाले को लुट लेना अच्छी बात नहीं आए और दिया को इसलिए बुझा देना कि सामने वाले की कोटी में अंधेरा हो ये ठीक बात नहीं इसलिए स्वारती बनिये पर औरों के हितों को ध्यान में रख करके एक है स्वारत एक है सरवारत स्वाहित की बात करके पर हित में बाधख बनना ये लौकिक स्वार्थ है जो बहुत अहित कारी है और स्वाहित की पूर्ती करते वे परहित में साधक बनना सरवार्थ है जो हमारे जीवन का एक बहुत अच्छा मार्ग है परमार्थ का पोशक है तो हम स्वाहित के साथ सर्वहित को देखे स्वाहिद की पूर्ती में परकाहिद कदापी न होने रहे असब कमार जी गांधी उत्साव सूला आहमदाबाद से नमुस्त निवेदित करती हूँ कह रहे है महारा स्री जिंदिगी में अकसर ऐसा देखा जा देखने को मिलता है कि कोई विक्ती कड़ी मेहनत और संघर्स करके जब सफल होता है तब लोग ऐसा कहते हैं कि उसका समय अच्छा है या उसका नसीब अच्छा है महारा स्री मेरी जिग्यासा है कि हम दूसरों की सफलता को देखने का नजरिया कैसे रखे बात तो सीधी सी है चरते सुरच को सब पढ़ाम करते हैं जब कोई आगे बढ़ता है तब ये कहा जाता है उसका समय अच्छा है उसका नसीब अच्छा है और जब कोई विफल होता है तब कहा जाता है कोई उसकी चट्चा ही नहीं करता और करता भी है तो कहता है उसका समय खराब है यह एक सभावी के प्रवत्ती है इस विशे में ज्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता किया नहीं जा सकता लोगों को चाहिए कि जीवरी के पती से कारात्मक नजरिया रखे और दूसरों को आगे बढ़कर के ये कहने की जिगा ये सोचे कि हमारा मुल्ले अंकत तभी होगा जब हम उचाई को छुएंगे नीचे गिरने वाले को कोई मुल्ले नहीं होता महत तो नहीं देता इसलिए हम दूसरों को देखने की जिगा खुद को आगे बढ़ाने का पुर्शाथ करें मारा स्री एड्वोकेट सुरेस जी जैन जैन से नमस्तन दिवित करती है कि रहे मारा स्री मैं प्रती दिन भावना योग करता हूँ उसमें एक लाइन आती है उसका अर्थ मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि भावना योग में एक लाइन कहीं कलेस का लेस रहे ना दुख कहीं भी होई है या दुख कभी नहीं होई सही क्या है मारा स्री करते अर्थ पता कहीं कलेस का लेस रहे ना दुख कहीं भी होई इसमें जो ना शब्ध है न ये मध्ध में है, दोनों के साथ है कहीं कलेश का लेस रहे ना और ना दुख कभी भी होई दुख कहीं नहीं होई भी हो सकता है लेकिन मूल जो हमने लिखा है उसमें यही पाठ है लोगों ने कुछ ने बदल दिया, वो ना दोनों जगा है साहित के अलंगार की दृष्टी से ना सब्द को बीच में रखना जदा अच्छा है तो कहीं कलेश का लेस रहे ना दुख कहीं ना होई ये सब्द कहीं कलेश का लेस रहे ना दुख कहीं भी होई दो जगा ना ना सब्द न देख करके दुख कहीं भी होई ये सब्द है अर्थ उसका यही है लोग नहीं समझ पाते तो जो जगा ना लगा दियें दो जगा ना लगाने की जरुवत नहीं है इस प्रकाराज के सब्द को परंपूझ गुर्देव के चर्णों में नमन अर्पि कि उँ कुछा ना यथ है इस दो जगा जगी है अर्प जगा है।